तो ये है part four of product research. अभी तक आपने पार्ट तीन जो पार्ट मैंने बनाए हैं वो नहीं देखे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लेलिस्ट में जाना। product research का मैंने अलग से यहाँ पर एक जो है वो आप लोगों के लिए प्लेलिस्ट बना दिया है। फुल प्लेलिस्ट पर आप क्लिक करेंगे तो पहली वीडियो, सेकंड और थर्ड वीडियो मुझे आपको मिल जाएगी। जब मैंने थर्ड वीडियो बनाई थी तो मैंने इसमें बोला था कि आपको अगर पार्ट फोर चाहिए तो मेरे को बताओ, बट बहुत सारे सेलर्स ने यहाँ पे कमेंट किया, इसलिए मैं पार्ट फोर लेके आया हूँ।
सिंपल।
पार्ट फाइव भी इसका मैं बनाऊंगा, कमेंट में पार्ट फाइव कर दोगे तो पार्ट फाइव हम लोग बना देंगे, बट क्या होने वाला है पार्ट फाइव में उस पर बात कर लेंगे। आ, मैं सोच रहा था इसी वीडियो में कवर कर दूं सारा, बट लंबी हो जाती वीडियो, उसके बाद दिक्कत होती है। तो हम इसमें बात करेंगे लिस्टिंग बिल्डर के बारे में। इस वाली वीडियो में फ्री टूल है, आप साइन अप कर सकते हैं। साइन अप का लिंक आपको फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। एआई के थ्रू इसमें लिस्टिंग बिल्डिंग आपकी हो जाएगी। तो सबसे पहले आपका कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च कर रहे हो, उसकी लिस्टिंग करनी है, तो title, bullet पॉइंट्स, डिस्क्रिप्शन वो सब कैसे डालने हैं, कैसे क्या क्या, क्या रहेगा उस पर बात करेंगे। अगर आपकी ऑलरेडी लिस्टिंग है और उसको कस्टमाइज़ करना है, आपने देखना है कि इसमें मैंने सही कीवर्ड यूज़ करे नहीं करे हैं, ये रैंक हो रहा है नहीं हो रहा है, तो उस पर भी बात करेंगे। तो ये दोनों चीज़ें रहने वाली वीडियो बहुत डिटेल में रहेगी, थोड़ा लंबी रहेगी, इसलिए टाइम निकाल के ही देखना भाई, ऐसे ही भाई लगा के मत चल देना। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में मुझे ये चीज़ ज़रूर बताना कि आपको ये प्रोडक्ट रिसर्च सीरीज है वो कैसी लग रही है, राइट। चलिए मैं एक बार इसको साइलेंट कर देता हूँ। हाँ, तो चलो सीधे वीडियो को मैं स्टार्ट करूंगा यहाँ पर। और जैसे मैंने बोला था पार्ट फाइव आप कमेंट करोगे तो पार्ट फाइव में बना दूंगा, और पार्ट फाइव में किस पे बनाऊंगा वो भी बता देता हूँ। पार्ट पार्ट फाइव में यहाँ पर आएगा प्रॉफिटेबिलिटी कैलकुलेटर पे, कि आप प्रॉफिटेबल हो या नहीं हो, कैसे आप अपनी लिस्टिंग का रेट रख सकते हो जिससे आप प्रॉफिटेबल रहोगे, वो आपको कैसे करना चाहिए वो मैं उसमें बात करूंगा, राइट। तो मुझे ये amazon मैंने ओपन कर लिया, ये flipkart मैंने ओपन कर लिया। कुछ सेलर बोलते हैं flipkart पे टूल को कैसे यूज़ करना है, तो देखिए flipkart के बायर पोर्टल पे ये यूज़ नहीं होगा क्योंकि ये amazon का टूल है, बट आप रिसर्च amazon पे करो, बाकी कस्टमर तो सेम है ना, कीवर्ड सेम ही होते हैं, सर्च लोग सेम तरीके से करते हैं, प्रोडक्ट सेम ही होता है, तो आप उसका यूज़ flipkart बाय सेलिंग के लिए भी कर सकते हो। तो flipkart को एक बार के लिए मैं हटा देता हूँ। ये amazon मैंने ओपन कर लिया है और हमेशा की तरह पिलो हमने यहाँ पर सर्च कर लिया है, राइट। अब हम चले जाते हैं SellerSprite के डैशबोर्ड पे। यहाँ आप साइन अप कर लीजिए। टूल में आप चले जाइए। टूल में जाने के बाद यहाँ पर लिस्टिंग बिल्डर पे आपने क्लिक कर लेना है। लिस्टिंग बिल्डर पे क्लिक करने के बाद मैंने यहाँ पे ऑलरेडी कर लिया था इसको एक बार ट्राई, इसलिए मैं इसको ज़ीरो से स्टार्ट करूँगा। ये वाला डैशबोर्ड आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने बोला जैसे दो तरीके हैं। पहला आप यहाँ पर स्टार्ट करिए, यहाँ से क्रिएट लिस्टिंग, आपको एआई जनरेट करके बता देगा ये, या आपका ऑलरेडी एसिन है तो आप यहाँ पे डाल के बात कर सकते हैं। तो दोनों को मैं बात करूंगा। पहले न्यू लिस्टिंग आप कैसे कर सकते हैं, नई लिस्टिंग जो आप करना चाहते हो वो आप कैसे कर सकते हैं, और अगर आपने ऑलरेडी करी है तब भी आप इसको बहुत अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि आगे भी तो आपको लिस्टिंग करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, ये वाला जो बॉक्स है इसमें आपने keywords डालने हैं। keywords मतलब कि मान के चलिए आप यहाँ पर पिलो बेच रहे हैं, ठीक है, तो आप देखिए कि पिलो से रिलेटेड लोग क्या-क्या सर्च करते हैं, वो सारे कीवर्ड आपको इस बॉक्स में डाल देने हैं ताकि वो आपके प्रोडक्ट में इंक्लूड हो जाएं, राइट। क्योंकि ये तो आपको ऑलरेडी बना के देगा, आपको बस कॉपी पेस्ट करना है उस चीज़ को। फिर मैं इसको सो अब वो कीवर्ड आप कैसे करोगे, मान के चलिए आप पिलो कैटेगरी में यूज़ करना चाहते हो, पिलो कैटेगरी में सेल करना चाहते हो, आप एक पिलो लिस्ट करना चाहते हो, तो आप यहाँ पर दो तरीके से कर सकते हो। पहला कि आप पहले से keywords अलग-अलग जगह से देख के एक जगह में लिख लो और फिर उसको यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर दो, कॉमा कॉमा लगा के आपने यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर देना है, मैं आपको करके भी दिखाऊंगा। या आप इस तरीके से कर सकते हो, मान के चलिए आपने पिलो कैटेगरी में बेचना है आपको, तो आपने ये अमेजॉन चॉइस बैच है, इस पे इस पे क्लिक करके इसके keywords आपने कॉपी कर लिए, जैसे माइक्रोफाइबर लोग सर्च कर सकते हैं पिलो लेने के लिए, उसके बाद एडजस्टेबल होलो फाइबर यूज़ कर सकते हैं लोग, स्लीपिंग पिलो यूज़ कर सकते हैं लोग। तो ये सारे कीवर्ड आपने यहाँ से कॉपी कर लेने हैं। आप bullet पॉइंट्स में से भी इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे ब्रीदेबल फाइबर हो गया यहाँ पर। उसके बाद आप डिस्क्रिप्शन में भी से भी निकाल सकते हो, जैसे डिस्क्रिप्शन से हम क्या निकाल सकते हैं, मैक्सिमम कंफर्ट हम यहाँ से निकाल सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर ड्रीम पिलो का, मैजिक ड्रीम पिलो ये निकाल सकते हैं। इस तरीके से आपने चार पांच लिस्टिंग्स ओपन करनी है, जैसे एक ये कर लिया, एक ये भी कर लेते हैं हम, इस पर भी अमेजॉन चॉइस बैच है, तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, फ्यूज़न में मरून एंड नेवी नहीं, ये नहीं लगा सकते हम। हाँ, माइक्रोफाइबर पॉलिस्टर ये हम इस्तेमाल कर सकते हैं। अपने प्रोडक्ट के हिसाब से आपने यहाँ से निकालना है, ठीक है। वो प्रोडक्ट की क्वालिटी हो सकती है, वो प्रोडक्ट का इस्तेमाल हो सकता है, वो प्रोडक्ट की जानकारी हो सकती है। उसके बाद यहाँ पर हम और क्या-क्या कर सकते हैं, टाइटली स्टिच्ड ये हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सारे कीवर्ड आपने कुछ इस तरीके से एक जगह में रख लेने, जैसे मैंने यहाँ पे रख लिए, आप देख लो, pillow, fibrous pillow, soft pillow, pillow for neck pain relief, comfort, comfortable microfiber pillow set, fast sleeping hotel pillows, लोग होटल पिलोज करके सर्च करते हैं, soft pillows, cushion, natural breathable fabric, cosy night sleeping spine, long lasting durable fluffy and soft pillow. तो ये सारा मैंने यहाँ पर जो है वो कॉपी कर लिया है, ठीक है। तो कॉपी करके आपको क्या करना है, टूल पे जाना है और इसको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद ये देखिए कॉमा कॉमा से मैंने ये सारे सेपरेट कर रखे हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर कीवर्ड एनालिसिस पे क्लिक कर लेना है। अब जब तक यहाँ पर कीवर्ड एनालिसिस होता है तब तक मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ। आप चाहें तो जैसे मैंने फर्स्ट वाली वीडियो में आपको बताया था, आप इस एक्सटेंशन को यहाँ पे लगा सकते हैं। एक्सटेंशन मैंने देखिए लगा रखा है, प्रोडक्ट की यहाँ पे इन्फॉर्मेशन आ रखी है। तो यहाँ से आप रिवर्स एसिन पे क्लिक करके भी keywords निकाल सकते हो और उन keywords को आप डायरेक्टली डाल सकते हो इस बॉक्स में, जो बॉक्स में हम हमने अभी डाला था, ठीक है। तो यहाँ पर रिवर्स एसिन पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने सारे keywords यहाँ पर आ जाएंगे। आ जाने चाहिए अभी तक तो, वैसे आ नहीं रहा है, इसका मतलब नेट का इशू तो नहीं है, पर हम देख लेते हैं इसको।
एक बार मैं इसको रिफ्रेश ही कर लेता हूँ। ओके, मैंने शायद यहाँ पर एक्सटेंशन हटा दिया है, इस वजह से ये हो रहा है। एक्सटेंशन, मैनेज एक्सटेंशन, ये हटा दिया था मैंने, देखो ऐसे डिले हो गया। फिर एक बार एक्सटेंशन लगाने के बाद मैं यहाँ पे फिर से क्या कर लूँगा, इसको यहाँ पर फिर से लोड करूँगा तो ये देखिए आ गया है। अब मैं रिवर्स एसिन पे क्लिक करूँगा, अब आ जाना चाहिए मोस्ट प्रोबेबली, अब अब डिले नहीं होना चाहिए, राइट। चलिए ये रिवर्स एसिन में ये देखिए पिलो के सारे keywords आ चुके हैं, pillow, pillows, pillows for sleeping, soft pillow for sleeping, sleeping pillow, pillow set सात आठ, पिलो, पिल, लोग पिलो को ऐसे भी लिखते हैं, देखिए पिलो, ये देखिए देख लिया, तकिया भी लिख सकते हो आप इसमें, ठीक है, मैं इसमें तकिया भी इंक्लूड करूँगा। Hand pillow, pillow, cute pillow, sleeping pillows, comfortable pillows, firm pillows, body pillow for sleeping, इस तरीके से आप एक बहुत सारे, कम से कम यहाँ पर आपको आपको 2000 से ज़्यादा वर्ड्स आप लिख सकते हो उस वाले बॉक्स में। तो आप चार पांच अच्छे प्रोडक्ट यहाँ पे जो अच्छी रैंकिंग चल रही है, एड्स वाले मत करना, बट क्योंकि एड्स वाले तो एड्स की वजह से ऊपर आए हैं, बट जो ऑर्गेनिक रैंकिंग आई है जिनकी, उन पे आप ये रिसर्च करके यहाँ से keywords उठा के यहाँ डाल सकते हो। ये मैंने फर्स्ट वीडियो में आपको बता दिया था यहाँ से keywords कैसे देखते हैं, ठीक है। अब हम आ जाते हैं यहाँ पर, जैसे ही आप वहाँ पर ये सारे keywords जो है वो ऐड करोगे, राइट, उसके बाद आप आपने वहाँ पर क्लिक किया, राइट, क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का डैशबोर्ड आ जाएगा। मैं फिर से दिखा देता हूँ आपको। क्रिएट लिस्टिंग पे हम गए थे, राइट, जस्ट अ सेकेंड। ये वाला टूल थोड़ा लोडिंग में टाइम लेगा क्योंकि एआई जनरेटेड इसमें सारा रिजल्ट आपको आने वाले हैं, तो एआई थोड़ा रीड करने में टाइम लेता है। तो हमने यहाँ पर जैसे ये वाला था और मैं जैसे कह रहा था मुझे तकिया भी यहाँ पर लिखना है, ठीक है, तो ये भी मैंने लिख लिया है। और अब मैं क्या कर देता हूँ, यहाँ पर कीवर्ड एनालिसिस पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। जैसे कीवर्ड एनालिसिस पे मैं क्लिक करता हूँ उसके बाद आप देखोगे ये सारे keywords यहाँ पर आ चुके हैं। आपने ये सर्च वॉल्यूम का बटन यहाँ पे ऑन कर लेना है। अब देखो जितने भी keywords हमने डाले हैं, तो तकिया पिलो लेने के लिए जो सबसे ज़्यादा वर्ड यूज़ हो रहा है वो हो रहा है पिलो। 83,000 टाइम्स ये सर्च किया गया पिछले एक महीने में। पिलोज यूज़ हो रहा है 8,700 बार और तकिया देखो 712 बार बोला था ना मैंने, नहीं तो लोग हिंदी में भी सर्च करते हैं, तो इस वजह से आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा कि आप ऐसे करें। क्वेश्चन लोग इतने लोग सर्च कर रहे हैं, माइक्रोफाइबर स्लीपिंग वगैरह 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 वगैरह। तो यहाँ पर होटल, होटल भी देखो लोग सर्च कर रहे हैं तकिया लेने के लिए। तो ये सारे keywords यहाँ पे आ चुके हैं, इनके जो है वो सर्च रिजल्ट भी आ गए हैं। उसके बाद फ्रेजेज यूज, लोग किस तरीके के फ्रेज यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सर्च वॉल्यूम के हम इसमें भी ऑन कर लेंगे। सॉफ्ट पिलो सबसे ज़्यादा लोग क्या लिख रहे हैं, सॉफ्ट पिलो 819 लोग, होटल पिलोज 186 लोग, सॉफ्ट पिलो वन, सॉफ्ट पिलोज, ये क्या है, सॉफ्ट पिलो, ठीक है।
तो लोग पिलोज बहुत कम लिखते हैं, पिलो लिखते हैं, pillow for neck pain relief लोग लिख रहे हैं, बट अभी ये लास्ट एक महीने में ज़ीरो है यहाँ पे, ठीक है। तो ये सारा डेटा आपके सामने आ चुका है। अब हमने इस डेटा का इस्तेमाल करके क्या बनाना है, अपना title बनाना है, ठीक है। तो अब title कैसे बनाएंगे, ये सारे keywords आपके सामने आ गए हैं, उनकी रैंकिंग भी आ गई है। अब आपको आ जाना है इस वाले सेक्शन में। यहाँ पर सबसे पहले आपको प्रोडक्ट का कैरेक्टरिस्टिक लिखना है। मान के चलिए जो भी पिलो आप बेच रहे हैं उसका कैरेक्टरिस्टिक लिखना है, ठीक है। तो ये जो पिलो मैं बेच रहा हूँ, मान के चलिए ये मैं बेच रहा हूँ नेक पेन रिलीफ, इसका क्राइटेरिया है, ठीक है। तो आप ऐसे कुछ भी प्रोडक्ट कैरेक्टरिस्टिक यहाँ पे लिख सकते हैं, बहुत लंबा भी लिख सकते हैं कि ये नेक पेन के use for neck pain, it's very comfortable, it's very fluffy, इस तरीके से आपको यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक मतलब वो प्रोडक्ट के जानकारी देनी है, ठीक है। टारगेट ऑडियंस आप यहाँ पर लिख सकते हैं, राइट। टारगेट ऑडियंस में मान के चलिए आपके टारगेट ऑडियंस सिर्फ फीमेल है या मेल है या स्टूडेंट्स हैं या हाउस वाइफ है, इस तरीके से आप लिख सकते हो। तो फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे हाउस वाइफ की तरफ जाऊँगा, तो मैंने यहाँ पे टारगेट ऑडियंस में हाउस वाइफ लिख लिया है, ठीक है। What's in what's in special character to avoid, कुछ अवॉइड करना है वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं, वैसे नहीं करने की ज़रूरत है। उसके बाद एड आपको अपना ब्रांड नेम, ऑब्वियसली हर बार आपको title के शुरू में अपना ब्रांड नेम देना पड़ता है, या amazon ऑटोमेटिकली लगा लेता है amazon flipkart, तो ये आप खाली भी छोड़ें तो चलेगा, बट आप चाहें तो लिख भी सकते हैं। मेरे हिसाब से इसको खाली हम छोड़ देंगे। अब देखिए हमारा सारी रिसर्च हो चुकी है, सब कुछ हम यहाँ पे लिख चुके हैं। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ पे सबसे ज़्यादा ध्यान देना है कि प्रोडक्ट कैरेक्टरिस्टिक जितना डीप हो उतना और जितना एक्यूरेट हो उतना बढ़िया। तो नेक पेन रिलीफ के लिए यूज़ हो रहा है, तो जैसे मैंने इसमें लिखा, आप इसको थोड़ा और लंबा करेंगे तो और बेहतर रिजल्ट्स आएंगे। अब सबसे पहले हमें Product title चाहिए, तो यहाँ पे जनरेट विद एआई पे क्लिक कर देंगे तो हमारे सामने यहाँ पे Product title आ जाएगा। देखिए Product title क्या आया है, ultimate comfort soft pillow for housewifes neck pain relief. ये शॉर्ट भी हो गया हमारा title. इसके अलावा इसमें देखिए कितने कीवर्ड आ गए, सॉफ्ट पिलो फ्रेज आ गया, सॉफ्ट पिलो ये देखिए कट गया ना, यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। उसके बाद नेक पेन आ गया है, तो यहाँ पर नेक पेन कहाँ, नेक भी आ गया है, पेन भी आ गया है, पिलो भी आ गया है, तो ऑलमोस्ट सारे यहाँ पर आ चुके हैं। अब यहाँ पर हम इनको भी चाहें तो यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो इनको यूज़ करने के लिए हम यहाँ पर फाइबर का इस्तेमाल कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर हम neck pain relief microfiber microfiber.
तो थोड़ा हम मॉडिफाई करने की कोशिश करते हैं। Microfibre neck pain relief, microfibre pillow की यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए माइक्रोफाइबर ही रखेंगे हम इसको और फिर से ट्राई अनदर पे क्लिक करेंगे। अब देखते हैं हमारे सामने क्या आता है। देखिए अब क्या आया है, ultimate comfort microfibre pillow for neck pain relief, ideal for housewife. क्या बेहतरीन title यहाँ पर हमारे सामने आ चुका है, राइट। अब यहाँ पर आप एक और चीज़ कर सकते हो, जस्ट अ सेकेंड, यहाँ पर चूज अ टोन का ऑप्शन है, ठीक है। आपको टोन चूज करनी है कि जो भी title आएगा उसका टोन क्या होना चाहिए। तो देखिए अगर आप पिलो बेच रहे हैं, आपको लगता है मुझे भाई इसको फॉर्मल तरीके से बेचना है, तो फॉर्मल, कैजुअल, इंस्पिरेशनल, या आप इसको बोल्ड कर सकते हैं, एक्सप्लोसिव। तो मैं चाहूँगा ये एकदम बोल्ड तरीके से रहे ताकि कस्टमर के नज़र में ये एकदम आ जाए। तो बोल्ड तरीके से मैं इसको चाहूँगा। तो देखिए experience hotel like comfort at home with our microfibre soft pillow neck perfect for housewife, right. तो इतना ये सब लिखने की वैसे ज़रूरत होगी नहीं, तो मैं इसको बोल्ड से एक बार एक्सप्लोसिव में करके देखता हूँ, देखता हूँ मैं इसमें बेस्ट किस में आ रहा है। तो आप अपने प्रोडक्ट के हिसाब से इसको सेलेक्ट कर सकते हैं, राइट। एक्सप्लोसिव मैंने microfibre pillow for neck pain relief perfect for house, हाँ ये मेरे हिसाब से बेस्ट रहेगा, शॉर्ट एंड सिंपल, राइट। आप अगर और keywords इसमें इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप इसमें टारगेट ऑडियंस में और चीज़ें लिख सकते हैं, जैसे हाउस वाइफ, वर्किंग लेडी, ये सब लिख सकते हैं। ये यहाँ पे और कुछ लिखेंगे तो title और लंबा हो जाएगा। अभी title जो चल रहा है ये कितने वर्ड का, एक दो तीन चार पाँच छः आठ नौ, मतलब सिक्सटी थ्री लेटर यहाँ पर आ चुके हैं दो सौ में से। तो आप कोशिश करिए इसको, अगर आप एक अच्छा कीवर्ड बनाना चाहें तो सौ, एक, एक सौ बीस, एक सौ बीस, सौ, एक सौ बीस के आसपास इसको आप रख सकते हैं, बढ़िया रहता है, राइट। काफ़ी उसमें keywords जो हैं वो इस्तेमाल हो जाते हैं। चलिए अब बुलेट पॉइंट्स की बात कर लें तो जनरेट विद एआई, भाई हमको भाई कुछ काम नहीं करना, हमारा एआई काम करके देगा, टूल काम करके देगा, ठीक है। तो जन देखिए इसके पांच बुलेट पॉइंट्स भी यहाँ पे यूज़ हो गए हैं, एक दो तीन चार पाँच, पांचों बॉक्स में पांच यहाँ पे बुलेट पॉइंट्स भी आपके सामने आ गए हैं। और आप देखो सारे keywords भी इस्तेमाल हो गए हैं, देखिए सारे keywords यहाँ पे देखेंगे कट गए हैं, तो keywords भी इस्तेमाल हो गए हैं। बस अब तकिया यूज़ होना बाकी है, कुशन यूज़ होना बाकी है। इसको आप एज अ कीवर्ड में डाल सकते हैं, वो मैं बताऊंगा कैसे। बुलेट पॉइंट्स तक हो गए। अब इसके बाद डिस्क्रिप्शन भी आपको लिखना पड़ेगा इसका, तो भाई हम भाई काम नहीं करेंगे, हम एआई को काम देंगे, ठीक है। जनरेटिव यहाँ पे डिस्क्रिप्शन हो गया, तो चलिए डिस्क्रिप्शन आप देख लो, यहाँ पे प्रॉपर एक बहुत बेहतरीन और keywords के साथ डिस्क्रिप्शन आ चुका है। और ऑलमोस्ट सारे हमारे keywords जो भी हैं बड़े बढ़िया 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 keywords वो सारे यूज़ हो चुके हैं। होटल पिलोज बचा हुआ है हमारा और तकिया बचा हुआ है।
ठीक है, बाकी सारे हो चुके हैं। तो उसके बाद ये यहाँ से आपने बस फिर उसके बाद कॉपी पेस्ट करना है और कुछ नहीं करना है, ये कॉपी का ऑप्शन भी है। अब आ जाते हैं सर्च टर्म में, मतलब keywords आप क्या डालोगे। तो keywords भी भाई अगेन हम काम नहीं करेंगे, एआई को काम पे लगाएंगे कि हमारे प्रोडक्ट के लिए keywords क्या सही रहेगा। तो देख लो भाई keywords यहाँ पर सारे आ चुके हैं और बाय बाय ऑल सारे यहाँ पर सारे keywords जो यूज़ हो चुके हैं। और ये देख, microfiber pain set night spine neck pillow for neck pain relief, sleeping sleep pillow. बाकी आप क्या कर सकते हैं, इसमें से कुछ चीज़ें हटा सकते हैं, जैसे स्लीप हटा दिया क्योंकि ये यहाँ पे इरेलीवेंट दिख रहा है। थोड़ा बहुत आपको कस्टमाइजेशन यहाँ पे करना पड़ेगा। के बाद pillows, cushion soft, hotel soft, तो बस यहाँ पर फिर कॉपी करना है, हो गया। कैसा लगा भाई मेरे को तो सबसे पहले बताओ। मेरे को आप लोगों से अब एक फेवर चाहिए, बहुत ज़्यादा मैं इस पर डिटेल video बनाते जा रहा हूँ, बनाते जा रहा हूँ। आप, आपको मतलब, आपको दस में से, दस में से नंबर देने हैं कि ये टूल आपको कैसा लगा, दस में से नंबर दे देना। ये तो भाई जितने लोग video देख रहे हैं ना, मुझे सबसे चाहिए। लोग video देख लेते हैं और कमेंट नहीं करते, अच्छा नहीं है ना। चलिए अब बात करते हैं, जैसे अगर आपकी ऑलरेडी लिस्टिंग हो चुकी है और उसमें आपको कस्टमाइजेशन करना है तो वो कैसे करना है, ठीक है। तो उसके लिए अगेन यही पेज पे आपको रहना है, पेज पे कहीं नहीं जाना है। सारे keywords हमने यहाँ पे ऑलरेडी कर रखे हैं। आपको क्या करना है, अपना यहाँ पर एसिन निकालना है। जैसे मान के चलिए ये आपका प्रोडक्ट है, अपने प्रोडक्ट का एसिन आपने निकालना है। एसिन कहाँ गया, ये है आपके प्रोडक्ट का एसिन, ये है, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ आएगा ऊपर, इसको आपने कॉपी कर लेना है। आपने चले जाना है यहाँ पर, यहाँ पर एसिन पे यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर देना है और इंपोर्ट यहाँ पर क्लिक कर देना है। इंपोर्ट करते ही जो आपका पुराना डेटा था वो हट जाएगा और जो आप जिस लिस्टिंग को कस्टमाइज़ करना चाहते हैं उस लिस्टिंग का डेटा यहाँ पर आ जाएगा। चलिए थोड़ा सा हम लोग वेट कर लेंगे, तब तक video को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। ओके, नहीं हुआ नहीं है आई गेस इंपोर्ट। हम इसको इंपोर्ट करने की कोशिश करते हैं। लेट चेक। चलिए हम एक काम करेंगे, आ, इसको हम एक बार आई देते हैं, तो रिफ़्रेश हम कर लेते हैं एक बार। रिफ्रेश कर लिया हमने, उसके बाद हम ये एसिन को डालेंगे और अब इंपोर्ट कर लेते हैं क्योंकि पुराना डेटा उसमें नहीं चढ़ना चाहिए, ठीक है। ओके, देखिए आपने अपना एसिन यहाँ पे डाला, इंपोर्ट पे क्लिक किया, तो जो यहाँ पे हमने प्रोडक्ट वगैरह वगैरह ये सब चीज़ें लिखी थी ये सब हट गई हैं, तो ये सब हटनी चाहिए पहले तो, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आना है, ठीक है। अब देखो आपका जो Product title है वो ये है, आप देख लो यही Product title है। Product title यहाँ पे इंपोर्ट हो चुका है। अब आपका Product title में आप देखो कितने keywords यूज हो रखे हैं, माइक्रो फाइबर, पिलो, सेट, स्लीपिंग, ये सब एक दो तीन चार कीवर्ड यूज हो रखे हैं। देखिए जो भी अच्छे अच्छे keywords हैं ना उसमें से जो टॉप फाइव keywords हैं, जैसे एक दो तीन चार पाँच, ये पांच keywords एटलीस्ट आप कोशिश करो कि आपके जो title है उसमें इंक्लूड हो जाए, ठीक है। उसके बाद बुलेट पॉइंट्स आप अपने चेक कर लो, पहला बुलेट पॉइंट आपका ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है। लेकिन यहाँ पे देखिए इस वाले बुलेट पॉइंट में इंफॉर्मेशन है, कीवर्ड नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें भी इंफॉर्मेशन है, कीवर्ड नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। बट जैसे कुछ इसको आप और बेहतर तरीके से ये प्रोडक्ट का जो है बुलेट पॉइंट्स लिखे जा सकते थे, थोड़ा डिटेल में लिखे जा सकते थे जिसमें सारे keywords यूज़ हो जाते। उसके अलावा बाकी डिस्क्रिप्शन में तो देखो सारे कीवर्ड यूज़ हो ही जाते हैं। देखिए ये डिस्क्रिप्शन आपने लिखा हुआ है, काफ़ी शॉर्ट है, इस डिस्क्रिप्शन को थोड़ा लंबा करना है। दो हज़ार कीवर्ड का ही है, दो हज़ार वर्ड आप यूज़ कर सकते हो, यहाँ पे एक सौ अट्ठारह ही हुए हैं। कम से कम पाँच सौ तो यूज़ करो, अपने कंपनी के बारे में भी लिखो, अपने ब्रांड के बारे में भी लिखो, अपने प्रोडक्ट के बारे में भी लिखो। क्योंकि अगर कोई बंदा ना, कोई कस्टमर अगर छः सौ निन्यानवे रुपये किसी प्रोडक्ट पे यूज़ वो कर रहा है ना, मतलब इन्वेस्ट कर रहा है या ले रहा है, वो सब कुछ पढ़ेगा प्रोडक्ट के बारे में। तो आप ये मत सोचो कि कौन पढ़ेगा, क्या होगा, राइट। तो ये डिस्क्रिप्शन थोड़ा लंबा होना चाहिए था। सर्च टर्म बहुत अच्छा है, सारे keywords आपने इसमें डाल रखे हैं। उसके बाद डिस्क्रिप्शन जैसे मैंने बताया ये करना है, इसमें चेंजेस करने हैं। Title ठीक है, title में वैसे एक दो तीन चार, चार keywords ऑलरेडी आए हैं और शॉर्ट एंड सिंपल है, तो आई गेस ये इससे बेहतर तो नहीं हो सकता क्योंकि इसमें सारी इन्फॉर्मेशन आ चुकी है, keywords भी आ चुके हैं। बुलेट पॉइंट्स और यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस किया जा सकता है और सारे keywords यूज़ हो गए हैं, देख लो। अगर कोई कीवर्ड यूज़ नहीं हुआ है तो आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, राइट। तो इस चीज़ का आपको इस, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि दो तरीके से आप इस टूल को यूज़ कर सकते हैं। पहला अपना title बनाने के लिए, title, डिस्क्रिप्शन और बुलेट पॉइंट, और दूसरा आप इस्तेमाल कर सकते हो किस चीज़ के लिए, अपने ऑलरेडी लिस्टेड प्रोडक्ट में कस्टमाइजेशन के लिए। बाकी देखिए बहुत सारे ऐसे और हिडन feature होंगे इसमें, धीरे छोटे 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 जो आपको तब समझ आएंगे जब आप इसको इस्तेमाल करोगे। मैं अगर सब बताने लग गया तो आई डोंट थिंक एक घंटा भी इसके लिए इनफ होगा, राइट। तो आई गेस मैंने प्रॉपर इसको समझा दिया है। एक से लेकर दस तक सबसे पहले तो आपको इसमें पॉइंट देने हैं टूल के बारे में। दूसरा, फर्स्ट कमेंट में लिंक है, टूल पे आप साइन अप करना चाहें तो साइन अप कर सकते हैं। तीसरा, आपने कमेंट करना है मुझे, ओके कमेंट का तो बता दिया, लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। लास्ट में दो वीडियो छोड़ के जा रहा हूँ, ये लेफ्ट में और राइट में, दोनों वीडियो देख लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है amazon के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। Till then thank you very much, keep selling online.